हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, समर की मम्मी आई है समर के घर में समर से मिलने, वो भी इतने दिनों के बाद। वो मरने चला था कब, और आज आपको होश आया कि आपका बेटा जिंदा है कि मर गया, क्योंकि राधिका की मम्मी ने आपको कहा था इसीलिए। अरे वाह, आप तो बड़ी तेज हैं, बहुत जल्दी आ गई अपने बेटे से मिलने। इतने दिनों इतने सालों उसको पाल पोस के बड़ा किया समर की मम्मी, उसके बाद ये काम करने के बाद आपने जितना भी समर के लिए किया सारा सब कुछ आपने ज़ीरो बट्टा ज़ीरो कर दिया। आपके जितने भी, आप जितना ही ममता समर के ऊपर निछावर की ना, वो सारे ममता इज इक्वल टू ज़ीरो हो गए। क्यों? क्योंकि समर को सब पता है कि आप कितनी नीचे गिर चुकी हैं उसको फंसाने के लिए, उसको अपने शिकंजे में करने के लिए। इसीलिए वो आपसे पूरा का पूरा मुंह मोड़ लिया है। और राधिका से मैं बोलना चाहूँगी कि राधिका, अपनी सास के मुंह मत लगो। ऐसे इंसान के मुंह लगने से कोई फ़ायदा नहीं है जिनको कोई चीज़ समझ में नहीं आता है, सिर्फ उनको अपनी ही बोली समझ में आती है। वो जब जानती है कि मैंने गलत किया है, फिर भी अपने गलत गलत चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है, वो ये चीज़ बार बार बोल रही है कि मैंने कुछ नहीं किया है, मैं अपने बेटे से मिलने आई हूँ। तो इससे अच्छा क्या है, उनसे आप बात ही मत करो, उनसे बात करना, उनके मुंह लगना बेकार है। समर आए, समर से मिलाओ उसकी माँ को, समर सामने बैठ के बात करेगा अपनी माँ से। समर के ऊपर फैसला छोड़ दो। राधिका मम्मी से मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ कि आप यहाँ फैसला करने वाली कोई नहीं कि समर अपनी मम्मी से मिले या ना मिले। राधिका बोल सकती है बेशक, आप यहाँ राधिका की तरफ से बोल रहे हो, पर यहाँ पे समर के ऊपर छोड़ दो कि उसकी मम्मी से वो मिलना चाहता है कि नहीं मिलना चाहता है, कि वो रखना चाहता है कि नहीं रखना चाहता है। मैं तो एक चीज़ समर को बोलना चाहूँगी कि अब अपनी मम्मी को गलती से भी अपने घर में मत रखना। जो हुआ हो गया, उनको गाँव भेजो, सीधा बोल दो कि आप मेरे घर में नहीं रह सकते हो, आप गाँव जाओ, मेरे पापा के पास रहो, पर यहाँ इस घर में रहने की मत सोचो एक दिन के लिए भी नहीं, क्योंकि ये इंसान अब एकदम पूरी पंडित के जैसे पंडित करता है वैसे ही करने के इसमें आप सोच के बैठी हुई है। क्योंकि अभी ये एक चीज़ की जिसमें ये सफलता इसको नहीं मिली, अब हो सकता है दूसरा कुछ करें। तो इसीलिए ऐसे इंसान लोग से थोड़ा दूरी बना के रखना चाहिए। तो चलिए, इसमें आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए देखो मुँह में लेके नहीं सुधरेगा ये लड़का, नहीं सुधरेगा।
किसी को Bye bye.